तो bollywood जैसे आज उर्दू वुड या फिर कराची वुड के नाम से लोग ज़्यादा जानते हैं। जब से इसकी शुरुआत हुई तब से हिंदू विरोधी मानसिकता से जुड़ी हुई फिल्में बना रहा है और इसमें जो स्टार्स आते गए वो हिंदू विरोधी मानसिकता को सपोर्ट करते गए। उनमें से उन्हीं में से एक है आमिर खान, जो कि अपनी पीके मूवी में हिंदू विरोधी मानसिकता का प्रचार करने के लिए बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था। इसको अभी भी ट्रोल किया जा रहा है उसके लिए। इसी कारण से जो लाल सिंह चड्ढा वो एक डबल डिजास्टर मूवी साबित हुई थी। अगर आप नहीं जानते हो तो बता दें कि आमिर खान एक महाभारत की मूवी बनाने वाले थे, जिसमें वो अपने आप को स्वयं श्री कृष्ण का पात्र देने वाले थे। आप देख सकते हैं आमिर खान ने इसके लिए तैयारी शुरू भी कर दी थी और इसके लिए स्टार कास्ट ढूंढना भी शुरू कर दिया था, जिसमें वो खुद भगवान श्री कृष्ण का किरदार निभाने वाले थे। तो आप समझ सकते हो जिसने पीके पीके मूवी में सेकुलरिज्म के नाम पे हिंदू विरोधी इतनी घटिया मानसिकता दिखाई दी, जिसने लाल सिंह चड्ढा में हिंदू हिंदुओं के जो पूजा पाठ करते हैं उसको मलेरिया कहा था, उससे मलेरिया फैलता है ऐसा कहा था। तो सोच सकते हैं अगर ये भगवान श्री कृष्ण का पात्र प्ले करता तो सोचिए कितनी घटिया तरीके से महाभारत बनाई जाती और जो हिंदू विरोधी मानसिकता हो कितनी उभर के आती। क्योंकि आप देख लीजिए ये लोग जो है सेकुलरिज्म के नाम पे भगवान श्री कृष्ण के पात्र को महाभारत में गलत दिखा देते और कर्ण जैसे पात्र को सही दिखा देते। तो सोच सकते हैं आप bollywood के हाथ में जो भविष्य था वो कितना खतरे में था। वो तो धन्यवाद है जो boycott का जो ट्रेंड चालू हुआ, इसके कारण से लोग जो है bollywood की इस घटिया मानसिकता को समझ पाए हैं और आज जान पाए हैं, वरना फिर तो bollywood हमें हमें कई दशकों से ये जो जहर है उसको पिलाता आ रहा है और जो लोग हैं वो सेकुलरिज्म के नाम पर पैसा दे दे के bollywood से ही हिंदू विरोधी मानसिकता का पिक्चर देखते आ रहा है, इन लोग के जेब भरती जा रही थी। तो आप देख सकते हैं आमिर खान जैसे लोग जो कि तुर्की, जो कि भारत का सबसे बड़ा दुश्मनों में से वहाँ जाके बैठते हैं और इनकी पत्नी को यहाँ भारत में डर लगता है। ये जो है सेकुलरिज्म के नाम पे mahabharat movie बनाते हैं, आप सोच सकते हैं। जिन्होंने सत्यमेव जयते में ये कहा था कि शिवलिंग पर दूध चढ़ाने से अच्छा गरीबों को दान कर दो, तो भाई ये जो जनता है उन्होंने भी बोला कि लाल सिंह चड्ढा देखने से अच्छा मैं शिवलिंग में दूध चढ़ा लूँ या गरीब बच्चों को खाना खिला दूँ। इसी कारण से तो लाल सिंह चड्ढा डबल डिजास्टर साबित हुई थी। तो ये लोग जो है अपने बयानों से ही मुकरने वाले जो bollywood के स्टार्स हैं। तो सोचिए अगर ये महाभारत में भगवान श्री कृष्ण का किरदार निभाते तो क्या हो सकता था। मतलब हमें हमारे धर्म से ये लोग नफरत करवा देते हैं, हमारी जो महाभारत देखने के भगवान श्री कृष्ण को देखने के जो हमारे नज़रिया है उसको बदल देते हैं और हम अपने धर्म से अपने ही इतिहास से घृणा करने लगते। तो अच्छा है कि ये जो boycott का ट्रेंड शुरू हुआ, इसके कारण से जो bollywood है इसके मुँह पे बहुत बड़ा तमाचा पड़ा है। और वरना फिर तो आप bollywood में देख ही रहे हैं, जाह्नवी कपूर को देख लीजिए, सारा अली खान को देख लीजिए, अर्जुन कपूर को देख लीजिए, आलिया भट्ट को देख लीजिए, और उसके अलावा जो है ना स्ट्रगल वाली क्वीन, क्या नाम है, अनन्या पांडे, उनको देख लीजिए। मतलब इन लोग को मतलब कौन काम देता पिक्चर में, आप देख सकते हैं। और ये नेपोटिज्म के कारण जो आ रहे हैं। तो, तो सोच सकते हैं आप अगर इस bollywood के घटिया मानसिकता के साथ हमारी इतने गौरवशाली इतिहास को महाभारत के मूवी को बनाया जाता तो सोच सकते हैं आप क्या हो सकता था। हमारे देखने का नज़रिया बदल जाता, हम अपने धर्म से घृणा करने लगते और नफरत करने लगते। वो तो धन्यवाद है कि बात सामने आ रही है कि एस एस राजामौली सर जो हैं वो बनाने वाले हैं mahabharat movie. तो देखते हैं कि इसमें से bollywood से किसी को भी कास्ट ना किया जाए, क्योंकि ट्रिपल आर में भी आलिया भट्ट को बहुत मजबूरी में लोग कास्ट किए थे, हालांकि उसको कोई पसंद भी नहीं किए थे। तो देखते हैं कि आगे क्या होता है, महाभारत पे मूवी एस एस राजामौली बनाते हैं कि नहीं बनाते हैं।